तो आप सभी का आपके अपने चैनल Sanskrit ki pathshala में आज हम Class 8 के बच्चों के लिए चैप्टर नंबर 3 लेकर के आए हैं, जिसका नाम है डिजी भारतम। ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपका और इसमें से जो है आपको पैसेज आएंगे एग्जाम में, Mid Term Exam में ये चैप्टर आ रहा है आपका और इसमें से पैसेज आएंगे तो आपको ये बहुत अच्छे से पढ़ना है। इसकी हिंदी ज़रूर आनी चाहिए आपको, क्योंकि इसमें से आपको जब पैसेज आएगा तो आप क्वेश्चन आंसर तभी कर पाओगे जब आपको अच्छे से इसकी हिंदी पता होगी। ठीक है, तो इसकी हम हिंदी करेंगे और अभ्यास कार्य भी करेंगे साथ में, और आपको ये भी बताएंगे कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कौन से क्वेश्चंस जो है आपको अच्छे से याद करने, इंपॉर्टेंट है, कौन से क्वेश्चन आपके आ सकते हैं Mid Term Exam में। तो स्टार्ट करते हैं इसकी हिंदी। डिजी भारतम प्रस्तुत पाठ जो है डिजिटल इंडिया के मूल भाव को लेकर लिखा गया है। निबंधक पाठ जो है इसमें वैज्ञानिक प्रगति के उन आयामों को छुआ गया है जिनमें हम एक क्लिक द्वारा ही बहुत कुछ कर सकते हैं, जैसे ऑनलाइन पेमेंट वगैरह आजकल कर सकते हैं हम। आज इंटरनेट ने हमारे जीवन को कितना सरल बना दिया है। हम भौगोलिक दृष्टि से एक दूसरे के अत्यंत जो है निकट आ गए हैं। इसके द्वारा जीवन के प्रत्येक जो क्रियाकलाप है वो भी सुविधाजनक हो गए हैं कि बहुत सारी चीज़ें जो हैं हम ऑनलाइन ही कर सकते हैं। अगर हमारा कोई जानकार जो है वो बहुत दूर रहता है तो हम उससे फ़ोन पर ही वीडियो कॉल कर सकते हैं, बात कर सकते हैं आराम से। तो ऐसे ही भावों को यहाँ सरल Sanskrit में व्यक्त किया गया है। बहुत आसान चैप्टर है और बहुत इंटरेस्टिंग भी है, आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा। तो पढ़ते हैं इसको। अद्य संपूर्ण विश्वे डिजिटल इंडिया इत्यस्य चर्चा श्रूयते, कि आज समस्त संसार में डिजिटल इंडिया डिजी भारतम इत्यस्य चर्चा, यह चर्चा जो है सुनाई देती है। अस्य पदस्य कः भावः, इस पद का, इस शब्द का, पद मतलब शब्द, कः भावः इति मनसि जिज्ञासा उत्पद्यते, कि इस शब्द का क्या अर्थ है, ऐसा मन में जो है जिज्ञासा उत्पन्न होती है। काल परिवर्तने सह मानवस्य आवश्यकता अपि परिवर्तते, जैसे जैसे समय जो है परिवर्तित हो रहा है वैसे वैसे जो मानव की आवश्यकता है वो भी परिवर्तित हो रही है। प्राचीन काले, पहले जो समय था प्राचीन काल में ज्ञानस्य आदान प्रदान, जो ज्ञान का आदान प्रदान होता था वो मौखिक होता था, केवल बोलचाल के माध्यम से होता था। विद्या च श्रुति परंपरा गृह्यते, और जो विद्या है वो कैसे ग्रहण की जाती थी, जो है सिर्फ सुनकर ग्रहण की जाती थी। अनन्तरं तालपत्रो अपि भोजपत्रोपरि च लेखन कार्यम आरब्धम्, और जो है उसके बाद जो है तालपत्र पे भोजपत्र पे जो है लेखन कार्य जो है वो शुरू हो गया। परिवर्तनी काले कर्गदस्य लेखनया च आविष्कारेण सर्वेषाम् एव मनोगतान् भावान् कर्गदोपरि लेखनं प्रारब्धम्। और जैसे जैसे समय बदला वैसे वैसे जो है जो कागज़ का और जो है कागज़ और लेखनी का मतलब कलम का आविष्कार जो है उससे सर्वेषाम अपि मनोगतान सभी जो है जो सभी मन के भाव जो होते थे उनको करगदो अपनी कागज़ पर जो है लेखन प्रारंभम, लिखना जो है प्रारंभ किया। टंकणं यंत्रस्य मतलब टाइपराइटर आविष्कारेण के आविष्कार ने तो लिखिता सामग्री जो लिखी हुई सामग्री को टंकिता सती छापकर बहुकालाय बहुत समय तक सुरक्षिता अतिष्ठत सुरक्षित रहती थी। वैज्ञानिक प्रविधि और जो है वैज्ञानिक तकनीक से प्रगति यात्रा पुनरअपि अग्रेगता से आगे और भी उन्नति हुई। अद्य आज जो है सर्वाणि कार्याणि सभी जो कार्य हैं संगणक नाम के यंत्रेण वो कैसे हो जाते हैं, जो कंप्यूटर होता है उससे ही नामक यंत्र से साधितानि भवन्ति संपन्न होते हैं। समाचार पत्र और पुस्तक कंप्यूटर माध्यमेन पठ्यन्ते लिख्यन्ते च, कंप्यूटर के माध्यम से पढ़ और लिख सकते हैं। करगदो उद्योगे वृक्षाणाम उपयोगेन वृक्षः कर्त्यते, और जो है कागज के जो व्यापार में पेड़ों के उपयोग के कारण जो है पेड़ों को जो है क्या करा जाता था, काटा जाता था। आ, आगे है परम संगणक यंत्र संगणकस्य अधिकाधिक प्रयोगेन, लेकिन जो है कंप्यूटर के अधिक से अधिक प्रयोग से वृक्षाणाम कर्तने वृक्षों का काटना न्यूनता भविष्यति इति कि कम हो गया इति विश्वासः ऐसा विश्वास है। अनेन इसके द्वारा पर्यावरण सुरक्षायाः पर्यावरण की सुरक्षा की दिशि दिशा में महान उपकारो भविष्यति में महान उपकार जो है वो होगा। आगे क्या कह रहे हैं, अधुना आपणे वस्तु क्रयार्थम रूप्यकाणाम अनिवार्यता न अस्ति। अब बाजार में जो है अगर आपने मतलब बाजार में वस्तु क्रयार्थम वस्तुओं को खरीदने के लिए रुपये का नाम रुपयों की अनिवार्यता नास्ति, रुपयों की आवश्यकता नहीं है। डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड इत्याद्यः इत्यादि सर्वत्र रूप्यकाणाम सभी जो है रुपयों का स्थानम गृहीतवन्तः स्थान ले लिया है। वित्तकोशस्य वित्तकोश मतलब बैंक च अपि सर्वाणि कार्याणि बैंकों के भी जो सभी काम हैं संगणक यंत्रेण संपाद्यन्ते जो है वो किससे हो जाते हैं, कंप्यूटर से हो जाते हैं। बहुविधा अनुप्रयोगः और बहुत से जो हैं अनेक प्रकार के जो हैं ऐप मुद्राहीनाय विनिमयाय कैशलेस जो ट्रांजैक्शन है सहायकाः सन्ति। अनेक प्रकार के ऐप से जो है मुद्राहीनाय मतलब मुद्रा रहित पैसों से रहित विनिमय जो है आदान प्रदान जो है वो कैसे हो जाता है, कैशलेस ट्रांजैक्शन हो जाती है कैसे? ऐप के माध्यम से। कुत्र अपि यात्रा करणीया, अगर कहीं भी आपको सफ़र करना है, भवेत् रेल या रेलयान यात्रा पत्रस्य वायुयान यात्रा पत्रस्य अनिवार्यता अद्य न अस्ति। तो आपको जो है रेल का टिकट, वायुयान का, हवाई जहाज़ का टिकट जो है उसकी आवश्यकता नहीं है। सर्वाणि पत्राणि अस्माकं, जो सभी जो पत्र हैं मतलब टिकट हैं वो अस्माकं चल दूरभाष यंत्रे मोबाइल फ़ोन में ईमेल इति स्थाने सुरक्षितानि भवन्ति, ईमेल में हमारे सुरक्षित रहते हैं। यानी संदृश्य जिनको दिखाकर वयम सौकर्येण हम आसानी से यात्रायाः आनंदम ग्रह ग्रहीमः और जो है जिससे हम आनंद से यात्रा कर सकते हैं। चिकित्सालय अपि जो हॉस्पिटल होते हैं उपचारार्थम चिकित्सालय में भी उपचार के लिए रुपयकाणाम रुपयों की रुपयकाणाम आवश्यकता न अनुभूयते की आवश्यकता जो है वो नहीं आज लगती है। सर्वत्र कार्ड माध्यमेन सभी जगह वो जो है कार्ड के माध्यम से, ई बैंक माध्यम से शुल्कम प्रदातुं शक्यते माध्यम से फीस जो है वो दे सकते हैं। तद्दिनं न अतिदूरम, वह दिन जो है अति दूर नहीं है। यदा वयम हस्ते एकमात्र, जब जो है हम एक हाथ में एकमात्र मोबाइल से ही जो है चल दूरभाष यंत्रादाय सर्वाणि कार्याणि साधितुम लेकर समस्त कार्य को जो है समर्था भविष्य संपन्न जो है कर सकेंगे। और अब क्या है, वस्त्रपुट के रुपये का नाम आवश्यकता न भविष्यति, और अब हमें जेबों में जो है क्या रुपयों की आवश्यकता जो है नहीं होगी। पासबुक, चेकबुक इत्यादि आवश्यकता न भविष्यति, इन दोनों की भी आवश्यकता नहीं होगी। पठनार्थम पढ़ने के लिए पुस्तकों और समाचार पत्रों की अनिवार्यता आवश्यकता समाप्त प्राय भविष्यति, वो भी जो है आ, समाप्त हो जाएगी जो है आवश्यकता उनकी भी। लेखनार्थम लिखने के लिए अभ्यास पुस्तिकायाः कर्गदस्य वा अभ्यास पुस्तिका अथवा कागज, नूतन ज्ञान अन्वेषणार्थम नवीन ज्ञान की खोज के लिए शब्दकोशस्य अपि शब्दकोश की आवश्यकता न भविष्यति, आवश्यकता भी नहीं होगी। अपरिचित मार्गस्य अनजान रास्ते में ज्ञानार्थम जो है जानने के लिए मार्गदर्शकस्य मानचित्रस्य आवश्यकता अनुभूति अपि न भविष्यति। तो मार्गदर्शक मार्ग को बताने के लिए मानचित्र जो है मैप की आवश्यकता की अनुभूति भी जो है अब नहीं, न भविष्यति नहीं होगी। एतत् सर्वम एकेनैव यंत्रेण, एतत् सर्वम एकेनैव यंत्रेण जो है अगर यह सब एक ही यंत्र से जो है वो कर्तुम शक्यते किया जा सकता है। शाक आदि क्रियार्थम जो आपको सब्जी वगैरह खरीदनी है, फल क्रियार्थम अगर आपको फल खरीदने के लिए, विश्राम गृहेषु आपको विश्राम गृह में अगर कमरा वगैरह लेना है, सुनिश्चितम सुनिश्चित करना है, चिकित्सालय शुल्कम प्रदातुम और अस्पताल की फीस देने के लिए, विद्यालय महाविद्यालय भी की भी फीस देने के लिए, किम बहुना दानम अपि अगर दान देने के लिए भी दातुम चल दूरभाष यंत्रम एव अलम कि जो मोबाइल फ़ोन है वही पर्याप्त है। डिजी भारतम इति डिजी भारतम नामक अस्याम दिशि इस दिशा में वयम भारतीय हम जो है भारतीय द्रुत गतिया बहुत तेजी से अग्रेसारम जो है गति से अग्रसर हैं। तो यहाँ पर हमारे चैप्टर की हिंदी जो है पूरी होती है। इसके अभ्यास कार्य देखते हैं इसका। इसमें सबसे पहले पूछा गया है कि आपको एक शब्द में उत्तर देना है, तो ये क्वेश्चन हम जल्दी से देख लेते हैं क्या लिखा है इसमें। कुत्र डिजिटल इंडिया इत्यस्य चर्चा भवति, जो डिजिटल इंडिया की चर्चा जो है वो कहाँ हो रही है, तो कहाँ हो रही है, संपूर्ण विश्वे। तो इसका उत्तर हो जाएगा संपूर्ण विश्वे। ये वाला क्वेश्चन आप याद कर लेना, ठीक है, संपूर्ण विश्वे। आगे है केन सह मानवस्य आवश्यकता परिवर्तते, किसके साथ जो है मानव की आवश्यकता जो है परिवर्तित हो रही है, तो किसके साथ हो रही है, काल परिवर्तन। तो इसका आंसर हो जाएगा काल परिवर्तन, परिवर्तनेन, काल परिवर्तनेन। ठीक है, एक बार फिर से इसको लिख देते हैं सेकंड के आंसर को। इसका उत्तर हो जाएगा काल परिवर्तनेन, काल परिवर्तनेन। ठीक है, न है ये लास्ट में, काल परिवर्तनेन। आगे आपणे वस्तूनां क्रय समये केषाम् अनिवार्यता न भविष्यति, कि जो है अगर हम बाजार में जाएं तो किस चीज़ की जो है हमें आवश्यकता नहीं है, किस चीज़ की नहीं है, रुपये का नाम। तो इसका उत्तर हो जाएगा रुपये का नाम। ठीक है, तो पैसों की जो है हमें आवश्यकता नहीं है। आगे है घ, कस्मिन् उद्योगे वृक्षाः उपयुज्यन्ते, तो किसके लिए जो है वृक्षों की जो है उपयोगिता होती थी, तो कस्मिन उद्योगे किस उद्योग के लिए, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, कर गदो उद्योगी, कागज के लिए जो है वो वृक्षों को काटने की आवश्यकता पड़ती थी। अद्य सर्वाणि कार्याणि केन साधितानि भवति, अब जो है सारे कार्य किस चीज़ से हो जाते हैं हमारे, तो इसका उत्तर हो जाएगा कंप्यूटर, तो संगणक यंत्रेण। ठीक है, ये एक ही मात्रा है और ये संगणक यंत्रेण। ठीक है, ण है लास्ट में ना, ण है, संगणक यंत्रेण। ठीक है, इसका हो जाएगा संगणक यंत्रेण, ठीक है, संगणक यंत्रेण। अब क्वेश्चन नंबर थ्री जो है ये इस तरह के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में नहीं आते हैं तो इसको हम छोड़ रहे हैं, आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही करवाएंगे। और क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं, इसमें प्रश्न निर्माण करना है, ये इंपॉर्टेंट है, ये कर लेना अच्छे से। भोजपत्रोपरि लेखनम आरब्धम, तो लेखनम की जगह आपको क्या लिखना है, कम। क्वेश्चन बनाना है, इसको क्वेश्चन फॉर्म में आपको चेंज करना है, तो इसका क्या उत्तर हो जाएगा, कम। लेखनम की जगह हम क्या लिख देंगे, कम। लेखनार्थम करगदस्य आवश्यकता अनुभूति न भविष्यति, ठीक है, जो करगदस्य की जगह क्या आ जाएगा हमारा, कस्य, किसकी आवश्यकता की अनुभूति नहीं होगी भविष्य में। आगे विश्राम गृहेषु कक्षम सुनिश्चितम भवेत्, तो विश्राम गृहेषु की जगह क्या आ जाएगा हमारा, कुत्र, ठीक है। आगे सर्वाणि पत्राणि चल दूरभाष यंत्रे सुरक्षितानि भवति, कहाँ पर जो है हमारी, तो चल दूरभाष यंत्रे जो है क्या आ जाएगा इसका, कस्मिन। तो आपको अंडरलाइन वर्ड्स की जगह ये वाले वर्ड्स जो है लिखने हैं। आगे है वयम उपचारार्थम चिकित्सालयम गच्छामः, तो उपचारार्थम की जगह क्या आ जाएगा हमारा, किमर्थम। तो ये कैसे लिखेंगे, किमर्थम, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री जो है कंप्लीट हो गया। आगे बढ़ते हैं, ये आपके आगे जो है क्वेश्चन नंबर फोर, ये इंपॉर्टेंट है, ये अच्छे से याद कर लेना, इंपॉर्टेंट लिख लीजिए इस पर, ये इंपॉर्टेंट है। विशेषण और देखिए इसमें मौखिकम का क्या हो गया हमारा, ज्ञानम हो गया, मनोगतः का हो गया, भावः, महान का हो गया, उपकारः, नीचे दो दिए हुए हैं इसमें टंकिता का हो गया, ये लिखा हुआ है टंकिता, और हमारा टंकिता का हो गया इसमें, टंकिता का हो गया सामग्री, तो ये हो गया फोर नंबर, और मुद्रा विहीना का हो गया ये पाँच नंबर, ठीक है। इस तरह से ये हमारा क्वेश्चन नंबर फोर पूरा हो गया। आगे आता है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, और इसमें आपको क्या करना है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको बहुत अच्छे से सब बच्चे करेंगे, ये आपका इंपॉर्टेंट लिख लीजिए इस पर। इसमें आपको संधिम कृत्वा लिखत, इनकी संधि करनी है, मतलब इनको जोड़ करके लिखना है, ये प्लस का साइन लगा है, ठीक है, इनको जोड़ करके आपको लिखना है। तो पहले का क्या होगा, पदस्य अस्य, तो इसका क्या हो जाएगा, जल्दी से देखते हैं, इसका हो जाएगा पदस्य अस्य, इस तरह से लिखेंगे, ठीक है। अगला है तालपत्र प्लस ऊपरी, इसका क्या हो जाएगा, तालपत्रो, इस तरह से लिख देंगे इसको, तालपत्रो प्री, और च अतिष्ठत, इसका क्या हो जाएगा थर्ड का, थर्ड का देखते हैं, इसका हो जाएगा चा और तिष्ठत, इस तरह से लिख देंगे इसको। अगला है करगद उद्योगी। करगद उद्योगी के कैसे लिखेंगे? करगद और फिर से लिखते हैं इसको फोर्थ नंबर, कर गद्यो उद्योगी, ठीक है। इस तरह से इनको बस जोड़ करके लिखना है। अगला है क्रिया प्लस अर्थम, क्या बना हमारा? क्रिया थम, क्रियार्थम। तो ये आपको बहुत अच्छे से रिवाइज करना है कि इस तरह के क्वेश्चन ज़रूर आते हैं। अगला है इत, इत्या और न्युः, इत्यान्युः, ठीक है, ये हो गया हमारा। और ये यहाँ पे त है, ठीक है, यहाँ पर ये त है। अगला है उपचार प्लस अर्थम, तो इसका क्या हो जाएगा? इसका उपचार लिख करके फिर लिख देते हैं इसको, क्या हो जाएगा? उपचारार्थम, उपचार, उपचारार्थम, इस तरह से लिखेंगे इसको, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, बस जोड़ करके लिखना था, बहुत आसान था, इसमें कोई मुश्किल नहीं थी। और क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसमें आपको क्या करना है? उदाहरणम अनुसृत्य अधोलिखितेन पदेन लघु वाक्य निर्माण कुरुत। इसमें आपको छोटे-छोटे वाक्य बनाने हैं, तो वाक्य बनाने शुरू करते हैं जल्दी से। पहला है हमारा आवश्यकता, तो आवश्यकता, आवश्यकता लिख करके और उसके आगे का हम लिख रहे हैं आविष्कारस्य, आविष्कारस्य, यही पहले ही सेंटेंस है ये, जननी और अस्ति, ठीक है। तो ये हमारा हो गया फर्स्ट का सेंटेंस है ये। तो आवश्यकता आविष्कारस्य जननी अस्ति, इस तरह से छोटे-छोटे सेंटेंसेस बनाएंगे। अगला है ख, ये सारे बच्चे अपने कॉपी में लिख लेना, आविष्कारस्य जननी अस्ति। अगला है ख सामग्री, इसका क्या होगा? पुस्तकालये, पुस्तकालये पठनाय, मतलब पुस्तकालय होता है लाइब्रेरी, लाइब्रेरी में पढ़ने के लिए जो है सामग्री, सामग्री मतलब किताबें और भवती है, ठीक है। तो ये बन गया पुस्तकालय पठनाय सामग्री भवती, न है ये। अगला है हमारा पर्यावरण सुरक्षा, तो इसका क्या लिखेंगे? पर्यावरण सुरक्षा का क्या सेंटेंस बनाएंगे? पर्यावरण सुरक्षा लिख करके और इसके आगे का क्या लिखेंगे? अस्माकम, अस्माकम और कर्तव्यम, कर्तव्यम, ठीक है। ये पर्यावरण की सुरक्षा जो है हमारा कर्तव्य है। अगला है विश्राम गृहम, विश्राम गृहम का क्या बनेगा? विश्राम गृहम का बनेगा पर्यटकः, पर्यटकः विश्राम गृहेषु, विश्राम विश्राम गृहेषु और तिष्ठन्ति। पर्यटक जो आते हैं, जो घूमने के लिए आते हैं, तिष्ठन्ति, इस तरह से ये बन जाएगा हमारा तिष्ठन्ति, ठीक है। तो ये हमारा हो गया विश्राम गृहम का पर्यटकाः विश्राम गृहेषु और तिष्ठन्ति। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन। इसमें क्या करना है आपको, उदाहरण के अनुसार आपको कोष्टक में दिए हुए चतुर्थी का प्रयोग करके रिक्त स्थान को भरने हैं। तो ये बहुत ही आसान है, जैसे यथा में दिया हुआ है, बस आपको इस तरह से करते जाना है। तो जैसे छात्र का क्या हो जाएगा, यहाँ क्या लिख देंगे, ये इधर लिख देते हैं इसका छात्राए, ठीक है। और निर्धन का क्या हो जाएगा, निर्धनाए। ये सारे ब्लैंक में भरने हैं आपको जो यहाँ लिख रहे हैं, निर्धनाए। और लता का क्या हो जाएगा, लता का हो जाएगा लताए। तो कैसे लिखेंगे, लताए। ये सारे आपको ब्लैंक में लिख देने, ठीक है। आगे देखते हैं इसका ग के बाद दो और बचे हैं बस इस चैप्टर के। और सुरेश का क्या हो जाएगा, सुरेश का क्या लिख देंगे यहाँ पे, सुरेशाय। और अध्यापक का क्या लिखेंगे, अध्यापिकेभ्य। यहाँ क्या लिख देंगे, अध्यापकेभ्यः, अध्यापिकेभ्यः, ठीक है। इस तरह से ये पूरा हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा चैप्टर कंप्लीट होता है। ये चैप्टर नंबर थ्री किया है। इसमें जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताए हैं वो आप अच्छे से पढ़ लेना, क्योंकि ये एग्जाम के लिए जो इंपॉर्टेंट है ये सारे, जो भी क्वेश्चन नंबर फाइव बताया है, क्वेश्चन नंबर सिक्स बताया है, क्वेश्चन नंबर सेवन, इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। फोर्थ नंबर भी इंपॉर्टेंट है और थर्ड नंबर भी, ठीक है। बाकी चैप्टर की हिंदी बहुत अच्छे से करनी है, क्योंकि आपके एग्जाम में आपको पैसेज दिया जाएगा और उसमें से आपको क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो यहाँ पर चैप्टर कंप्लीट होता है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe करिएगा। नेक्स्ट चैप्टर हम करते हैं इसका जो मिड टर्म में आने वाला है, सबसे पहले हम वो वाले चैप्टर्स कवर करेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।